आज मैं आपको कुछ ग्रीन टी के फायदों के बारे में बताता हूँ दिखिए ग्रीन टी और ब्लेक टी में बेसिकली डिफरेंस क्या है एक ही पेड़ की पतियां है लेकिन जो ब्लेक टी होती है उसको इस तरह से प्रोसेस किया जाता है जिसके कारण उसमें फर्मेंटेशन क्रियेट होती है और इसका नतीजा यह होता है कि पॉलिफिनोल्स की मातरा, कैपेचिन्स की मातरा, एंटियोक्सिदेंट्स की मातरा उसमें काफी कम हो जाती है या कभी-कभी बिल्कुल भी नहीं रहती जबकि ग्रीन टी में ऐसा नहीं होता, इसमें धेर सारे एंटियोक्सिदेंट्स होते है और बहुत सारी न्यूट्रिशन वैल्यू होती है तो चलिए आज मैं आपको बताता हूँ ग्रीन टी के कुछ फायदा के बारे में सबसे पहला फायदा तो यह है कि यह हमारे बोडी सेल्स को प्रोटेक्ट करती है इसको फ्री रेडिकल से होने वाले डैमेज से बचाती है क्योंकि इसमें धेर सारे बायो एक्टिव कंपाउंड है पॉलिफिनॉल है, फ्लैबोनाइट्स है, कैथेचिंस है जो कि एक बहुत ही पावरफुल एंटी ऑक्सिडेंट का काम करते है और एंटी ऑक्सिडेंट क्या करता है एंटी ऑक्सिडेंट हमारी शरीग को फ्री रेडिकल से होने वाले डैमेज से बचाता है और free radicals से जो damage होता हूँ, उससे कई तरह की बीमारियां आती है, aging process शुरू हो जाती है, cancer भी free radicals से होने वाला ही एक damage है तो green tea का इस्तेमाल अगर आप करेंगे, तो इन तमाम बीमारियों से बचे रहेंगे दूसरा फाइदा ये है कि ये आपके brain के function को improve करती है देखे, green tea में caffeine होता है, आप कहेंगे कि coffee में भी caffeine होता है, लेकिन coffee में बहुत ज्यादा मात्रा में caffeine होता है जो की नुकसान दायक होता है, green tea में काफी कम मात्रा में caffeine होता है, इतना ही होता है जो आपके brain को active करता है इसके साथ ही इसमें एक amino acid LK9 होता है ये इन दोनों का combination है ये brain function को improve करता है और कई बार ऐसी परिस्थिती आ जाती है कि जब आपको समझ में नहीं आ रहा होता है कि क्या करें तो green tea का इस्तेमाल करें ऐसे time पर green tea anti-anxiety का भी काम करता है यानि कि अगर आप कभी बहुत depression में हैं कभी anxiety बहुत हो रही है दिमाग काम नहीं कर रहा है तो ये जो थोड़ी मात्रा में इसमें caffeine है और LK9 जो amino acid है इसका combination जब आपके शरीर में जाता है तो आपका brain properly काम करने लगता है आप active हो जाते हैं और ढंग से सोच पाते हैं और जो depression और anxiety है वो आपकी दूर हो जाती है green tea का तीसरा फायदा ये है कि ये आपकी दातों के health के लिए बहुत अच्छी है देखिए दातों में एक primary bacteria होता है streptococcus mutants ये जो bacteria है ये हमारे दातों में plaque जमाता है जिसके कारण cavity होती है और ultimately दात गिरने तक की नौबत आ जाती है green tea में जो kathachin होता है वो इस bacteria की growth को control करता है उसको रोप के रखता है जिसके कारण दातों की जो बहुत सारी समस्याए हैं वो नहीं आती है और बहुत सारी studies से ये भी पता चला है कि ये bad breath जो होती है सांसों की बधू की परेशानी green tea का अगर इस्तिमाल करें तो bad breath की problem से भी आरा मिलता है इसके साथी कुछ studies से ये भी पता चला है कि ये influenza के virus को भी kill करता है तो green tea का इस्तिमाल करना बहुत ही लाब दाया कि अभी green tea के तो बहुत धेर सारे fire बाकी है लेकिन वो मैं आपको बताऊंगा अगले episode में फिलाल के लिए हमारी कामना यही है कि आप स्वास्त रहे हैं व्यस्त रहे हैं, मस्त रहे हमसे मिलते रहे हमसे मिलने के लिए क्या करना है इस channel को subscribe करना है अपने दोस्तों अपने रिश्दारों को बोलें इस channel को subscribe करें घर बैटे स्वास्त रहा है और हमारे मकसद में हमारा साथ दे हमारा मकसद है ज्यादा से ज्यादा लोग घर बैटे ही स्वास्त रहा है तो ज्यादा से ज्यादा हमारे वीडियो को शेर और लाइक करना ना भूलें धन्यवाद